हे दोस्तों, welcome to my channel again, this is Upendra. आज की तारीख है 14 नवंबर और इस समय हो रहा है नौ बजकर इक्कीस मिनट। मार्केट जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मार्केट ओपन हुई थी फ्लैट और उसके बाद ये पहले नीचे की ओर गई, फिर उसके बाद यहीं पर एक पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है। जहां तक है मार्केट नीचे ही जाएगा, तो कम से कम 9:30 तक इसको सेटल होने दो। उसके बाद जब एक, एक 15 मिनट की कैंडल क्लोज हो जाएगी, उसके बाद फिर कोई पैटर्न बनेगा तो मैं आपको ट्रेड बता दूंगा। आप हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां पर हम मार्केट टाइम में अपडेट कर देते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, Bank Nifty ज़्यादा बियरिश है निफ्टी से भी, तो यहाँ पर बयालीस एक सौ के नीचे अगर ये कैंडल क्लोज करता है तो उसके बाद हम यहाँ पर एक पुट बाई कर सकते हैं। यहाँ पर थोड़ी देर और वेट करते हैं, उसके बाद मैं आपको Telegram में इन्फॉर्म कर दूंगा। आप वहाँ से हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बयालीस दो सौ का पुट हमने 315 के भाव से खरीद लिया है। यहाँ पे यहाँ पर हमने बयालीस दो सौ का पुट खरीद लिया है, तीन सौ, बयालीस दो सौ का पुट हमने यहाँ पे 315 के भाव से खरीद लिया है। अब ये जितना नीचे जाएगा उतना हमें प्रॉफिट मिलेगा। कोशिश करेंगे कि हम बयालीस हज़ार के आसपास कहीं प्रॉफिट बुक कर लेंगे अपना। हमने यहाँ पर दोनों चार्ट लगा लिया है। ये Bank Nifty का, ये Bank Nifty का बयालीस, ये Bank Nifty का बयालीस दो सौ का पुट का चार्ट है। दोनों चार्ट हमने लगा रखा है। 315 पर हमने बाई किया था, तीन सौ सत्ताईस रुपये अभी भाव इसका चल रहा है। गजब गजब यार, गजब यार, क्या गिरावट आई, मजा आ गया। गजब यार, गजब, मजा आया, मजा आया, क्या गजब यार। यहाँ बयालीस हजार के पास एक बार को यहाँ ऊपर की ओर ये सस्टेन कर सकता है, हो सकता है यहाँ से पुल बैक ले, लेकिन अभी ये बयालीस थोड़ा सा नीचे तो आएगा ये, क्योंकि जो इसका पैटर्न बन रहा है ये इकतालीस नौ सौ के करीब आएगा। बयालीस पर ये रुकेगा नहीं, ये करीब करीब इकतालीस नौ तक आएगा। इसका जो पैटर्न है बहुत ही खतरनाक पैटर्न है ये, और तेजी से भी गिरेगा। ये बयालीस हजार पे सस्टेन नहीं करेगा, भले इसका राउंड लेवल सपोर्ट है बट यहाँ सस्टेन नहीं करेगा और ये इकतालीस नौ सौ पचास के आसपास कहीं सपोर्ट लेगा। ये बयालीस हजार इसका राउंड लेवल है, लेकिन ये हमें लगता है कि बयालीस हजार इसको तोड़ेगा एक बार और ये आएगा इकतालीस नौ सौ की तरफ। बयालीस हजार इसका सपोर्ट तो है बट ये स्ट्रांग सपोर्ट नहीं है। एक राउंड लेवल भले है बट यहाँ से एक बार के लिए और ये नीचे आ सकता है, और मुझे जहाँ तक लग रहा है ये नीचे ही आएगा, क्योंकि जो पैटर्न देख के लग रहा है ये बियरिश पैटर्न है। Bank Nifty निफ्टी के कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा कमज़ोर है, बट ऐसा नहीं कि इसमें स्ट्रेंथ नहीं है। हाँ, बयालीस एक सौ पचास के ऊपर Bank Nifty भी एक बार ऊपर की ओर निकलना शुरू कर देगा। ओवरऑल मार्केट का जो सिनेरियो है वो साइड वेज टू बेरिश है अभी के हिसाब से, फर्स्ट मीटिंग के हिसाब से। अभी ये साइड वेज टू बेरिश ही है, ऊपर जाने पे उल्टा पोजीशन ऐड ही करो। यहाँ पर एक छोटा सा रिस्क लेके एक लॉट और ऐड किया जा सकता है। अगर आपने एक लॉट में बाई किया है तो एक लॉट और भी ऐड किया जा सकता है। थोड़ा सा रिस्क बढ़ा के यहाँ पे एक लाट और ऐड कर देंगे तो फिर ये नीचे आएगा तो हमें दोगुना प्रॉफिट देना शुरू कर देगा। हाँ, ऊपर जाता है तो हमारा स्टॉप लॉस जो है वो आज का हाई ही हमारा स्टॉप लॉस होगा। अगर इस बार ये बयालीस हज़ार को तोड़ने में सक्षम रहा तो इकतालीस नौ सौ हमें बहुत ही आराम से दिखा देगा और बहुत तेज़ी से दिखा देगा। गजब गजब यार, गजब, मज़ा आ गया, क्या मस्त गिरावट आई, मज़ा ही आ गया, गजब। ये बयालीस हज़ार तक वापस आ गया। अब ये तेज़ी से गिरेगा, बहुत तेज़ी से। अगर ये बयालीस हज़ार तोड़ने में सक्षम रहा तो ये फिर काफ़ी तेज़ी से गिरावट हो जाएगा और इस बार तो Nifty50 भी सपोर्ट करने लगा है। मज़ा आ गया यार, गजब यार, मज़ा आ गया। बयालीस हज़ार के आज बयालीस हज़ार को आज ये इंट्राडे में दूसरी बार टच कर रहा है। अगर बयालीस हज़ार के नीचे कैंडल क्लोजिंग देता है इकतालीस नौ सौ नब्बे के नीचे, फिर तो इसको इकतालीस नौ सौ के करीब आने से कोई नहीं रोक सकता। और इस बार तो Nifty50 भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट कर रही है नीचे जाने में। Telegram वालों की हमने मौज करा दी। हमारे Telegram ग्रुप को देख सकते हैं, मैं यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट भी लगा दूंगा। हमने बयालीस दो सौ का पुट तीन सौ पंद्रह रुपये के भाव से लिया था, वहाँ से तीन सौ तिरपन चौवन के आसपास कहीं हाई लगाया। उसके बाद जब ये दोबारा वापस आया तो हमने तीन सौ चौबीस पे दोबारा हमने बाई किया और वहाँ से फिर से ये तीन सौ पचास के ऊपर हाई लगा चुका। Bank Nifty के लिए अब खतरा मंडराने लगा है। यहाँ से वापस ये तेज़ी बना सकती है। ये एक डब्लू पैटर्न का यहाँ फॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ से हो सकता है ये ऊपर निकल जाए। गजब गजब यार, ये ऊपर जाने की कोशिश किया बट ऊपर जा नहीं पाया, ये वापस से नीचे ही आ रहा है। और अगर ये तीसरी बार, तीसरी बार अगर ये बयालीस हज़ार को टच करता है तो फिर ये यहाँ से नीचे आ ही जाएगा। इस बार ये ऊपर नहीं जा पाएगा। अगर ये बयालीस हज़ार तक आ जाता है तो इस बार ये यहाँ से इकतालीस नौ सौ की ओर आना शुरू कर देगा। इसने ट्राई किया, देखिए यहाँ पर इसने ट्राई किया एक बार बयालीस हज़ार से ऊपर ले जाने की, दूसरी बार आया डबल बॉटम बनाया, फिर ऊपर ले जाने की कोशिश की और अगर देखा है तो एक डब्लू पैटर्न बनाने की भी कोशिश की बट वो सक्सेस नहीं हो पाया और ये वापस नीचे की ओर आने लगा है। तो जैसे ये बयालीस हज़ार के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर हम इकतालीस नौ सौ तक का वेट करेंगे, हमें वो वाला लेवल भी प्रॉफिट मिलेगा। और हमारी जो बाइंग प्राइस थी अभी भी वहां से ऊपर ही चल रहा है। ये एसएल हमारा रहेगा एक आज का जो हाई है, आज का जो हाई है वही हमारा एसएल रहेगा। और अगर ये बयालीस हज़ार का लेवल भी तोड़ देता है तो हमारा जो ट्रेलिंग एसएल होगा वो करीब इकतालीस एक सौ पच्चीस के आसपास होगा। Good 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 good. इसने बयालीस हज़ार का सपोर्ट तोड़ दिया है। बस यहाँ पर कैंडल क्लोज हो जाना चाहिए नीचे की ओर। और ये पाँच मिनट का कैंडल नीचे की ओर क्लोज हो जाता है तो फिर ये इकतालीस नौ सौ की ओर इसकी रैली शुरू हो जाएगी और ये बहुत तेज़ी से इकतालीस नौ सौ की तरफ जाएगा फिर। Good, very good. Nifty पर यहाँ पर देखें धड़ाम हो चुकी है ऑलरेडी, अठारह तीन सौ की ओर जा रहा है और Bank Nifty इकतालीस नौ सौ की ओर। दोनों का मूड इस समय बेरिश हो चुका है। निफ्टी में आज जो इसका लो लगा था इसने उसको भी ब्रेक कर दिया है और उसके नीचे ट्रेड करने लगा है। इसने तीसरी बार यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर चलना शुरू किया। राउंड लेवल से इसने तीसरी बार सपोर्ट लिया और ये फिर से ऊपर का प्लान बना रहा है। इस बार हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो थोड़ा यहाँ नीचे आ जाएगा, बयालीस एक सौ अट्ठाईस उनतीस के आसपास आ जाएगा। Good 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 good. Finally ये तोड़ने में सक्षम रहा। फाइनली ये बयालीस हजार के नीचे। वेरी गुड, अब मजा आएगा।